टीम इंडिया के चीफ सेलेक्टर चेतन शर्मा को टीम इंडिया से हो सकती है छुट्टी, BCCI ले सकती है उनके ऊपर बड़ा एक्शन। भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता है चेतन शर्मा और उनके स्टिंग ऑपरेशन में हुए खुलासे के बाद भारतीय cricket control board BCCI action की तैयारी में है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार चेतन शर्मा की कुर्सी जा सकती है, लगभग तय है और इसको लेकर BCCI ने चेतन शर्मा से बात भी की है और उनसे जवाब मांगा है। बता दें चेतन शर्मा ने जो है स्टिंग ऑपरेशन के दौरान इस मामले की खुलासा उन्होंने किया है और बता दें एक नेशनल टीवी में उन्होंने ये जो है इंटरव्यू में कहा था, कोहली गांगुली विवाद, खिलाड़ियों की जो फिटनेस समेत कई सारे मुद्दे पर उन्होंने उनसे सवाल पूछे गए थे, जिसके बाद से ही विवादों में वो फंस चुके थे और BCCI अधिकारी सामने आने से बच रहे थे। स्टिंग पर जब BCCI के कोषाध्यक्ष आशीष सोलार से बात करनी चाहिए तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि इस पर BCCI जल्द ही आधिकारिक तौर पर अपना बयान जारी करेगी। उन्होंने इस पर कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया था। दोबारा सवाल करने पर भी आशीष जो है चलार ने कुछ बोलने से इनकार कर दिया था। हालांकि क्योंकि वो इस मुद्दे पर मुंह खोलने के लिए तैयार नहीं थे। चेतन शर्मा ने स्टिंग ऑपरेशन में ऐसे ऐसे खुलासे किए हैं जिसने भारतीय क्रिकेट में ही नहीं बल्कि वर्ल्ड क्रिकेट में हड़कंप मचा दिया था। चेतन शर्मा ने जो है खुफिया कैमरे के सामने खुलासा किया था, टीम इंडिया में खिलाड़ी इंजेक्शन लेकर फिटनेस सर्टिफिकेट हासिल कर लेते हैं। इसके साथ ही चेतन शर्मा ने टीम इंडिया के खिलाड़ियों को सिलेक्ट और ड्रॉप करने पर भी खुलासा किया था। इसके साथ ही उन्होंने BCCI के पूर्व प्रेसिडेंट सौरव गांगुली और टीम इंडिया के पूर्व कप्तान विराट कोहली के बीच हुए विवाद से भी जुड़ा खुलासा किया है, जिसमें विराट कोहली ने सौरव गांगुली पर आरोप लगाया था कि उन्हें बताए बिना ही कप्तानी से विराट कोहली को हटाकर रोहित शर्मा को कप्तान बना दिया गया था। टीम इंडिया के चीफ सेलेक्टर चेतन शर्मा को टीम इंडिया से हो सकती है छुट्टी, BCCI ले सकती है उनके ऊपर बड़ा एक्शन। भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता है चेतन शर्मा और उनके स्टिंग ऑपरेशन में हुए खुलासे के बाद भारतीय cricket control board BCCI action की तैयारी में है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार चेतन शर्मा की कुर्सी जा सकती है, लगभग तय है और इसको लेकर BCCI ने चेतन शर्मा से बात भी की है और उनसे जवाब मांगा है। बता दें चेतन शर्मा ने जो है स्टिंग ऑपरेशन के दौरान इस मामले की खुलासा उन्होंने किया है और बता दें एक नेशनल टीवी में उन्होंने ये जो है इंटरव्यू में कहा था, कोहली गांगुली विवाद, खिलाड़ियों की जो फिटनेस समेत कई सारे मुद्दे पर उन्होंने उनसे सवाल पूछे गए थे, जिसके बाद से ही विवादों में वो फंस चुके थे और BCCI अधिकारी सामने आने से बच रहे थे। स्टिंग पर जब BCCI के कोषाध्यक्ष आशीष सोलार से बात करनी चाहिए तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि इस पर BCCI जल्द ही आधिकारिक तौर पर अपना बयान जारी करेगी। उन्होंने इस पर कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया था। दोबारा सवाल करने पर भी आशीष जो है चलार ने कुछ बोलने से इनकार कर दिया था। हालांकि क्योंकि वो इस मुद्दे पर मुंह खोलने के लिए तैयार नहीं थे। चेतन शर्मा ने स्टिंग ऑपरेशन में ऐसे ऐसे खुलासे किए हैं जिसने भारतीय क्रिकेट में ही नहीं बल्कि वर्ल्ड क्रिकेट में हड़कंप मचा दिया था। चेतन शर्मा ने जो है खुफिया कैमरे के सामने खुलासा किया था, टीम इंडिया में खिलाड़ी इंजेक्शन लेकर फिटनेस सर्टिफिकेट हासिल कर लेते हैं। इसके साथ ही चेतन शर्मा ने टीम इंडिया के खिलाड़ियों को सिलेक्ट और ड्रॉप करने पर भी खुलासा किया था। इसके साथ ही उन्होंने BCCI के पूर्व प्रेसिडेंट सौरव गांगुली और टीम इंडिया के पूर्व कप्तान विराट कोहली के बीच हुए विवाद से भी जुड़ा खुलासा किया है, जिसमें विराट कोहली ने सौरव गांगुली पर आरोप लगाया था कि उन्हें बताए बिना ही कप्तानी से विराट कोहली को हटाकर रोहित शर्मा को कप्तान बना दिया गया था।